आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो, इस क्वेश्चन में हमको लिखा है कि रोहित ने एक कैंडल फ्लेम की इमेज फोकस करी है एक वाइट स्क्रीन पे convex lens से। तो ठीक है तो हम ड्रॉ कर देते हैं। देखो, ये हमने पहले convex lens ड्रॉ कर दी। सॉरी वापस ड्रॉ कर देते हैं। ये convex lens ड्रॉ हो गया, ठीक है। ये मैंने प्रिंसिपल एक्सेस बना दी। तो ये बोल रहा है he noted position of candle 26 centimetre तो देखो, मैं मान लेता हूँ कि ये कोई पोजीशन होगी जहाँ से वो 26 सेंटीमीटर कंसिडर कर रहा है। तो देखो, ये तो रहा 26 सेंटीमीटर पे इसने करी पोजीशन ऑफ़ कैंडल ये रही पोजीशन ऑफ़ कैंडल फिर इसने बोला position of convex lens is 50 centimetre तो ये तो पोजीशन ऑफ़ convex lens जो है 50 सेंटीमीटर अब पोजीशन ऑफ़ स्क्रीन मतलब जहाँ पे इमेज ऑब्टेन हो रही है वो है 74 सेंटीमीटर तो ठीक है, यहाँ मान लेते हैं कि ये 74 सेंटीमीटर और यहाँ पे हमारी स्क्रीन ठीक है? तो अब देखो, अब जो अब, अब हम निकालते हैं यहाँ पे इमेज का डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस क्या होगा? 50 माइनस ट्वेंटी सिक्स ये होता है ना, हम यहीं पे यहाँ सेंटर से हम लेते हैं। तो 50 माइनस ट्वेंटी सिक्स हुआ 24 तो हमारा ये तो आ गया 24 सेंटीमीटर ठीक है? और ये हुआ 74 माइनस फिफ्टी तो ये भी हुआ 24 तो ये भी हुआ 24 सेंटीमीटर पर हम कार्टेशियन सिस्टम से देखें तो हमारा v होगा 24 सेंटीमीटर क्योंकि वो लेंस के राइट साइड है, और u होगा हमारा माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर क्योंकि वो लेफ़्ट साइड है। अब हमें बताना है पहले पार्ट में what is focal length of convex lens तो हमें पता है one by V minus one by U is equal to one by F होता है लेंस के लिए फॉर्मूला अब हमको v और u तो पता है तो one by twenty four plus one by twenty four minus minus plus हो जाएगा। तो ये आ गया टू बाई ट्वेंटी फोर मतलब वन बाई ट्वेल्व तो हमारी focal length I twelve centimetre ठीक है तो यहाँ पे तो हमने पहला पार्ट सॉल्व कर दिया। एक सेकेंड ये कर दिया हमने पहला पार्ट सॉल्व ठीक है। अब देखो अगले पार्ट में बोल रहा है where will the image be formed if he shifts the candle towards the lens at a position 38 centimetre तो ठीक है तो अब हम इसी में ही ड्रॉ कर देते हैं। अब ये ये भी 38 हो गया। ठीक है, अब बाकी चीजें कंसिडर नहीं करते। तो 38 हुआ तो उसके बाद तो ये डिस्टेंस कितना हो गया? ये हम हो गया हमारा 12 सेंटीमीटर 50 माइनस थर्टी एट ट्वेल्व हो जाएगा, है कि नहीं? अब हम देखें तो focal length 12 है और ये focal length पे ही प्लेस कर दिया गया है। तो अब हमको नया we find करना है। अब ये सब, ये पुराना कुछ नहीं है।
हमें वी न्यू फाइंड करना है। तो वैसे तो पता होता है जब focal length होती है इन्फिनिटी पे बनती है, पर एक बार निकाल लेंगे। देखो one by V minus one by U is equal to one by F पता है। अब यू कितना दिवन हमको माइनस ट्वेल्व और एफ़ है हमारा प्लस ट्वेल्व ठीक है? तो हमारा वन बाई वी क्या हुआ? One by F minus one by U अब ये हुआ one by twelve sorry plus one by twelve minus one by twelve तो ये वन बाई वी तो आ गया हमारा ज़ीरो इसका मतलब वी है हमारा इन्फिनिटी ठीक है? तो मतलब ऑब्जेक्ट हमारा इन्फिनिटी पे बनेगा। तो अब इस पर रे डायग्राम बना के भी हम इसको रिप्रेजेंट कर देते हैं। देखो, ये बनाया हमने मेरा लेंस सॉरी और ये बनाया हमने इसकी प्रिंसिपल एक्सिस देखो, ये रहा हमने फोक ये रहा दोनों का फोकस तो हम बोल रहे हैं हमने जो ऑब्जेक्ट रखा वो यहाँ रखा। तो अब हम रे डायग्राम से स्केच करें। तो एक रे तो पैरेलल जाएगी जो लेंस के, वो फोकस से पास होती है। तो वो तो हमने कर दी फोकस से पास। फिर एक रे जो इसके सेंटर से पास होते हुए जाएगी, वो सेम देखो वो सेम वापस आ जाएगी। ठीक है? तो अब ये देखें, ये दोनों लाइंस तो पैरेलल हो गई तो ये कभी मीट नहीं करेंगी। तो इमेज हमारी बनेगी अगर हम इनको एक्सटेंड करें पीछे, जो कि बनेगी इन्फिनिटी पे। ठीक है? तो ये है हमारा इसका रे डायग्राम। तो हो गया यहाँ पे क्वेश्चन होप आपको कोई दिक्कत ना हुई हो।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।